Hey guys, welcome back to my channel. So in this video I am going to tell you some pros and cons of BMW GS310 Adventure. So जब मैंने वीडियो रिकॉर्ड की थी तो मेरे पास GoPro का माइक नहीं था, तो वॉइस में थोड़ी सी डिस्टर्बेंस होगी। सो उतना आप लोग बर्दाश्त कर सकते हो I think अपने भाई के लिए। और वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि एंड में मैंने बाइक की टॉप स्पीड भी दिखाई हुई है और स्पीडोमीटर एरर भी दिखाए हुए हैं। सो पहले वीडियो देख लो और फिर बात करते हैं।
Eternal, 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 eternal. Sometimes I feel that my luck's run out.
So now I am riding GS310 BMW। बहुत प्रीमियम बाइक है, 4.5 लाख मतलब 4,25,000 ऑन रोड इसका प्राइस है लखनऊ में। बाइक को मैं काफ़ी देर से चला रहा हूँ, सिनेमैटिक बाइक के आपने देखे होंगे, I hope अच्छे लगे हों। बाइक को मैं काफ़ी देर से चला रहा हूँ, तो जो मुझे प्लस पॉइंट और माइनस पॉइंट लगे वही डिस्कस करूँगा मैं आपसे इस वीडियो में। सो बाइक का जो इनिशियल पंच है वो काफ़ी अच्छा है और एक्सेलरेशन मतलब बहुत ही प्यारा है। आप ऑफ रोडिंग करते हो तो बहुत अच्छा पंच और पावर मिलता है आपको। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ज़्यादा है बाइक का, मतलब बहुत ही अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस है। मैं आपको दिखा देता हूँ रुक के। सो ये ग्राउंड क्लियरेंस बाइक देती है। ऑफ रोडिंग के लिए टायर दे रखे हैं दोनों, और ब्रेकिंग की ग्रिप अगर देखें तो ब्रेक भी बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के हैं, बहुत ही अच्छे ब्रेक्स हैं। और जो एक और अच्छी चीज़ मुझे इस बाइक में लगी वो ये कि इसका जो सस्पेंशन है वो काफ़ी अच्छा है, मतलब फ्रंट सस्पेंशन तो बहुत ही तगड़ा है। और ऑफ रोडिंग में आपको मज़ा आने वाला है। जो नॉर्मल बाइक होती हैं वो वॉबल करती हैं, बट इसमें मुझे ऐसा कुछ फील नहीं हुआ। तो आप देख सकते हो कि बाइक का जो इनिशियल पंच है वो बहुत अच्छा है और इसका जो हैंडल बार है वो काफ़ी अपराइट है, जिसकी वजह से आपको ऑफ रोडिंग करने में या एडवेंचरस ट्रिप करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। हाइट इसकी थोड़ी सी ज़्यादा ऊपर है, जैसे मेरी हाइट 5'11 है, मेरे पैर मतलब मैं जब बैठता हूँ तो मुझे थोड़ी ज़्यादा टांग फैला के बैठना पड़ता है ऊपर, तो उसमें प्रॉब्लम आ सकती है। बाकी पैर तो मेरे पहुंच जाते हैं दोनों।
जिनकी 5'8" से कम हाइट होगी उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। कुछ ख़राब चीज़ें मुझे लगी, जैसे कि इसका स्पीडोमीटर इस रेंज में और अच्छा स्पीडोमीटर दिया जा सकता था, काफ़ी बेसिक सा लगता है। मतलब 4,25,000 अगर आप ले रहे हो तो एटलीस्ट आपको स्पीडोमीटर तो ढंग का देना चाहिए। और दूसरी चीज़ अगर हम बात करते हैं लाइट की, तो लाइट भी बहुत ही बेसिक दे रखी है इन्होंने, येलो मतलब DRL देने चाहिए थे इसमें। ये दो चीज़ें मुझे ख़राब लगी इसकी। टॉप एंड में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाती है बाइक, बट इनिशियल ठीक है। स्पीडोमीटर में आपको काफ़ी चीज़ें मिल जाती हैं, जैसे फ्यूल गेज, इंडिकेटर, और यहाँ पे टाइम दिखाता है, टोटल ओडोमीटर, यहाँ नीचे RPM आता है, पूरा का पूरा डिजिटल है। अगर हम स्विचेस की बात करें तो यहाँ नॉर्मल से स्विचेस हैं, ये पास लाइट दे रखी है यहाँ पे। यहाँ पे आपको एक डायरेक्ट स्विच मिल जाता है जिससे आप ABS control कर सकते हो। हॉर्न की बात करें तो मुझे बहुत ही बेसिक सा हॉर्न लगता है, मतलब एक स्कूटी का हॉर्न देखिए आप। इस प्राइस सेगमेंट में एटलीस्ट हॉर्न तो इनको अच्छा देना चाहिए था। हॉर्न से मैं काफ़ी डिसअपॉइंट हुआ। पल्सर 150 में भी काफ़ी बेटर हॉर्न है, दूसरी बाइक को कंपेयर करो तो इससे बहुत अच्छा हॉर्न मिलता है, बट बहुत बेसिक नॉर्मल सा हॉर्न डाला हुआ है इन्होंने इस बाइक में। तो बाइक की अगर पावर की बात करें तो बाइक 34 bhp की पावर जनरेट करती है और 28 न्यूटन मीटर टॉर्क है इसमें। बाकी ओवरऑल अगर बाइक की बात करें तो इंडियन मार्केट में इसे कुछ करने के लिए इसका प्राइस जो है वो कम करना पड़ेगा, क्योंकि 4,25,000 में आपको बहुत सारे, मतलब एक दो नहीं बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जो इससे बेटर हैं। 4,25,000 में इन्होंने जो कमियां दी हैं उनको दूर भी करना चाहिए था, जैसे स्पीडोमीटर मैंने बताया, फ्रंट DRLs, ये सारी चीज़ें हैं। जैसे FZ में मीटर आता है वैसे ही डिजिटल मीटर दे रखा है इन्होंने। एटलीस्ट थोड़ा ढंग का मीटर देना चाहिए। स्विचेस की क्वालिटी थोड़ी प्रीमियम होनी चाहिए थी। स्विचेस में भी बहुत प्रीमियम क्वालिटी के नहीं लग रहे हैं, बेसिक से स्विचेस लग रहे हैं। मिरर का लुक भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है, नॉर्मल सा है। और अगर एग्जॉस्ट की बात करें तो एग्जॉस्ट बिल्कुल RR 310 का ही है, मतलब सेम, दोनों में कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो अगर प्राइस आप इंक्रीज़ कर रहे हो तो ये सारी चीज़ें भी आपको चेंज करनी चाहिए थी। तो ये सारी कमियां मुझे फील होती हैं इस बाइक में।
सो top speed video में आप लोगों ने देखा कि जो टॉप स्पीड थी 161 किलोमीटर पर आवर थी और स्पीडोमीटर एरर बहुत ही कम थे। बट अब भी मेरे पास एक ही क्वेश्चन है कि why we should buy BMW GS310। अगर आप लोग के पास इसका आंसर है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं, क्योंकि मेरे हिसाब से इस प्राइस सेगमेंट में और भी बहुत सारी बाइकें अवेलेबल हैं जो इससे काफ़ी सस्ते में भी मिल जाती हैं। इतना पैसा खर्च करने की आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। मतलब आप एक टाइप से कह सकते हो कि आप दो बाइकें खरीद सकते हो सेम प्राइस में। और मेरे लास्ट ब्लॉग को आप लोग ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट आए, उसके लिए दिल से धन्यवाद आप लोग का। मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिला ऐसे वीडियोज़ बनाने के लिए। सो जल्दी ही नया ब्लॉग आएगा और कोशिश करूँगा कि और अच्छे से बना सकूँ उसे। और अगर वीडियो में कुछ रह गया जो मैंने नहीं बताया तो प्लीज़ कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं आपको जवाब दे दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई है, वीडियो अच्छी लगी है और यहाँ तक देखी है तो लाइक करके जाना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि ऐसे अपडेट आपको मिलते रहें। और अपने भाई को Instagram पे फॉलो करो, क्वेश्चनिंग कर सकते हो वहाँ, और बाकी स्टेटस अपडेट्स भी मिलते रहते हैं वहाँ पे, तो भाई को वहाँ भी फॉलो कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।